Hey guys, good evening and welcome to Devbhoomi Career Point. आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडीज चल रही होगी। तो देखिए दोस्तों, लगातार चैनल पे आप लोगों को टेस्ट सीरीज अवेलेबल करवाई जा रही है आगामी EO TI exam के लिए और साथ ही RO ARO exam के लिए। ये जो भी टेस्ट सीरीज आ रही है जीएस की, सामान्य हिंदी की, उत्तराखंड Gk की, ये आपका executive officer, tax inspector, RO ARO और जो भी नई वाली UKSSSC की भर्ती आई है ग्रेजुएट लेवल की, इन सभी एग्जाम्स के लिए बहुत बेनिफिशियल है। इसके साथ साथ मैं आजकल आपको रोज एक Reasoning की क्लास दे रहा हूँ रिवीजन के तौर पे। ये Reasoning की क्लास आपकी ग्रुप सी एग्जाम, क्योंकि 10 नंबर की Reasoning पूछी जाती है और साथ ही जो RO ARO होगा उसमें 50 नंबर की Reasoning पूछी जानी है, तो एक अच्छा खासा रिवीजन आपका हो जाता है। तो क्लासेस को आप ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, ठीक है। बाकी आज देखेंगे सामान्य अध्ययन टेस्ट भाग 129। आगे बढ़ने से पूर्व जो नए लोग हैं उनको बता दूं, आने वाले एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और टैक्स इंस्पेक्टर के लिए 16 अक्टूबर से हमारे एप्लीकेशन स्टोर पे टेस्ट सीरीजें प्रारंभ हो चुकी हैं। एक दिन आपको हिंदी का पेपर मिलता है फुल लेंथ 100 क्वेश्चन, एक दिन आपको जीएस का पेपर मिलता है फुल लेंथ 200 क्वेश्चन। अगर आपको अभी भी इनरोल करना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप इनरोल कर सकते हैं टेस्ट सीरीजों को। टेस्ट सीरीजों की कोई स्पेशल टाइमिंग नहीं है, 10 से 12 बजे के बीच में टेस्ट अपलोड होता है पोर्टल पे, एप्लीकेशन पे, कोर्स के अंदर, और अपने टाइम के हिसाब से आप इसको कभी भी अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। एक तो ये बेनिफिट है, और दूसरा देखिए आप पेपर जो करेंगे पूरा फुल लेंथ आपको मिल रहा है, कोई सेक्शनल नहीं है, पूरा फुल लेंथ है और सिलेबस के अकॉर्डिंग है। मैंने वीडियो दिया है इस कोर्स के, मैं जो डेमो वीडियो होते हैं उसमें बताया है कि कैसे हम इस बार कोर्स देंगे, कैसे पेपर मैं बना रहा हूँ, तो सभी चीज़ों को आप ज़रूर देखिएगा। बाकी चलिए सेशन को शुरू करते हैं। यार काफ़ी लोग ये बोले थे कि यार बंदी रक्षक की आपने कट ऑफ नहीं बताई। देखिए परसों मैंने बंदी रक्षक का पेपर सॉल्व कराया था, उसमें ये बोला था आपको कि जो अच्छे खासे पढ़ने वाले बच्चे हैं 75-80 का स्कोर उसमें करेंगे, ठीक है, और इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है, मैंने कोई बढ़ा चढ़ा के नहीं बोला है। अब ज-, अब ये बात आपकी सही है कि जो 80-85 पेपर में लाया होगा उसका फिजिकल भी 80 के आसपास ही है। तो मैंने अभी कंबाइन जो मेरिट बनती है बंदी रक्षक की, इस पर वीडियो नहीं बनाई है। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पर वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट बॉक्स में बता देना। तो इसके आधार पे एक एवरेज में जो मेरिट हो सकती है, कट ऑफ हो सकती है अनुमानित, वो मैं बता दूं, बता दूंगा, ठीक है। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। आज देखेंगे जीएस का टेस्ट भाग 129। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे, स्क्रीन को थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, चलिए, ठीक है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है भाई, देखिए संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने वर्ष 2023 को किसके अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया है? देखिए ये क्वेश्चन कई बार मैं आपको पहले भी रिवीजन करा चुका था। संयुक्त राष्ट्र संघ ने जो हमारा 2023 का वर्ष है इसको कौन सा अंतर्राष्ट्रीय वर्ष में घोषित किया? तो ये है भाई आपका मोटे अनाजों का वर्ष, यानी कि आपका मिलेट्स, जो मिलेट्स होते हैं ना, मिलेट्स, तो भारत में भी श्री अन्न योजना इसी के तहत लाई गई थी, उत्तराखंड में भी बनाई गई थी बीच में। तो मोटे अनाजों का वर्ष या पोषक अनाजों का वर्ष, एग्जाम में क्वेश्चन में ऑप्शन ऐसे भी आ सकता है पोषक, क्योंकि मोटे अनाज जो होते हैं ना ये सबसे ज्यादा न्यूट्रिशन होते हैं इसमें, ठीक है। मोटे अनाज या पोषक अनाजों का वर्ष, दोनों में से कोई भी ऑप्शन आ सकता है एग्जाम में, तो दोनों क्लियर होने चाहिए, ठीक है, एक ही बात है। तो 2023 का वर्ष यूएनओ ने घोषित किया है पोषक अनाजों का वर्ष। अब यहीं पे आपका क्वेश्चन एक और बन सकता है भाई, 2024 का वर्ष क्या घोषित किया है अभी, 23 तो अब जाने वाला है। तो संयुक्त राष्ट्र ने भाई 2024 का जो वर्ष है ना, ये उष्ट्र गणों का वर्ष घोषित किया, उष्ट्र गण, ठीक है, उष्ट्र गण, तो उष्ट्र गणों का वर्ष, तो ये भी नोट कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बना देता हूँ, ठीक है। 24 का जो है उष्ट्र गणों का वर्ष, और जो 23 है अभी, 23 में इस बार क्या कर रहे हैं लोग, मोटे अनाजों का वर्ष के रूप में हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। थोड़ा देखिए सेशन को आप लोग शेयर भी कीजिए, और साथ ही एक बात बताऊं मैं आपको, प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब तो किए है ना, बट आपने बेल आइकन को नहीं दबाया। बेल आइकन दबाकर आप नोटिफिकेशन ऑल में क्लिक करें, तभी जाके सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको प्रॉपर मिलते रहेंगे। साथ ही हमारा एक टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम चैनल है, उसको भी आप ज्वाइन करें, उसमें हमेशा मैं अपडेट वगैरह देते रहता हूँ। अभी एक टेलीग्राम क्विज वाला भी हमने ग्रुप बनाया था, उस पर क्विज जल्दी ही शुरू करूंगा मैं, आई थिंक 1 नवंबर से शुरू करने की कोशिश रहेगी EO TI exam के लिए फ्री वाली, ठीक है, उसको भी आप ज्वाइन करना। चलिए अगला क्वेश्चन बोलते हैं, इनमें से कौन सा एक सुमेलित नहीं है। देखिए नहीं है बोल रहा है, तो कौन सा सुमेलित नहीं है ये बताना है आपने। अगर ध्यानपूर्वक देखते हैं इसमें हम, ठीक है, ध्यानपूर्वक देखें तो अगर देखिए जो हमारा ब्लीचिंग पाउडर है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है, ये पहला वाला ही गलत हो जाता है। प्लास्ट ना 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 पहला वाला जो है ब्लीचिंग पाउडर को कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड कहा जाता है, बिल्कुल सही है, फर्स्ट सही है भाई, ठीक है। दूसरा plaster of Paris POP, POP को कैल्शियम बाइकार्बोनेट नहीं कहा जाता, ये गलत हो जाएगा भाई, ठीक है। तो ऑप्शन जो बी है ये गलत हो जाएगा आपका, ठीक है। ऑप्शन सी जो है वॉशिंग पाउडर, तो वॉशिंग पाउडर को भाई आपका सोडियम कार्बोनेट कहा जाता है, बिल्कुल सही है, सोडियम कार्बोनेट कहा जाता है। एंड बेकिंग सोडा को सोडियम बाइकार्बोनेट कहा जाता है, ये भी सही है। तो केवल ऑप्शन बी है जो इसमें मिसमैच हुआ है, ठीक है, प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी ये कैल्शियम बाइकार्बोनेट नहीं कहा जाता। चलिए कमेंट में बताइए मुझे इसका जो रासायनिक नाम है वो क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस, इसका केमिकल नेम बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में, आप भी कमेंट कीजिए। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है भाई, इनमें से कौन सा आहार समूह मनुष्य के शरीर को अधिकतम ऊर्जा प्राप्त कर, प्रदान करता है? देखिए साइंस के क्वेश्चन भी मैंने आपको इसलिए दिए हैं, साइंस के क्वेश्चन आपके EO TI और RO ARO में बनेंगे, इसलिए साइंस के क्वेश्चन भी जीएस वाले सेक्शन में ऐड हैं। बट आप एक, आप ये गांठ बांध देना कि जो आपका यूके ट्रिपल एस सी का अभी स्नातक स्तरीय एग्जाम होगा, यूके ट्रिपल एस सी वाला, उसके जीएस पोर्शन में सामान्य विज्ञान के प्रश्न नहीं पूछे जाते, ठीक है। तो मनुष्य का वो देखिए सबसे ज्यादा जो ऊर्जा मिलती है भाई वो मिलती है कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन से, ठीक है। तीन ये बहुत महत्वपूर्ण घटक हैं, कार्बोहाइड्रेट, फैट एंड प्रोटीन। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले भारतीय नेताओं में निम्न में से कौन थे? तो बताइए, जो गोलमेज सम्मेलन हुए थे लंदन में, ठीक है, 1930, 1931 और 1932, तो ये तीन वर्ष थे जिसमें गोलमेज सम्मेलन लंदन में आयोजित हुए थे। ठीक है, तो राउंड टेबल समिट इनको कहा जाता है, गोल मेज पे ये हुए होंगे तभी गोलमेज सम्मेलन इसको कहा जाता है। इसमें भाग लेने वाले जो भारतीय नेता थे, तीनों में भाग लेने वाले वो थे हमारे बी आर अंबेडकर जी। ठीक है, भीमराव अंबेडकर जी। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। भीमराव अंबेडकर जी ने तीनों में भाग लिया था। महात्मा गांधी जी ने केवल द्वितीय में लिया था। ये भी क्वेश्चन बनता है ना, गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? तो एकमात्र द्वितीय सम्मेलन में भाग लिया था गांधी जी ने। ओके, चलिए आगे बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र का उपभाग नहीं है? देखिए फिर से नहीं है पूछ रहा है। तो जो हमारा स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र होता है तो उसमें आपका एक उपभाग नहीं है बताना है। ठीक है, तो ग्राउंड इकोसिस्टम का एक सब पार्ट इसमें से कौन सा नहीं होगा? तो राइट आंसर जगह इस क्वेश्चन का देखिए, सागरीय पारिस्थितिकी तंत्र। इसका कोई मतलब नहीं है क्योंकि इसका अपना ही एक पारिस्थितिकी तंत्र होता है, यानी कि समुद्र जो होता है ना, सागर जो होते हैं, इनका अपना ही एक इकोसिस्टम होता है, तो इनका कोई मतलब ही नहीं हुआ इससे, स्थल वाले से। पर्वत होता है भाई, निम्न स्थलीय भी होता है और अर्ध शुष्क भी होता है। तो सागर जो होता है वो अलग ही एक पारिस्थितिकी तंत्र है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत के संविधान के भाग नौ क में निम्न क्षेत्र की स्थानीय स्वशासन की इकाइयों को संवैधानिक आधार प्रदान किया गया। पहला है देखिए ग्रामीण क्षेत्र, दूसरा है शहरी क्षेत्र। तो संविधान के जो भाग हैं वो भी आपको पता होना चाहिए भाई, यहाँ से बहुत क्वेश्चन निकलते हैं पॉलिटी वाले सेक्शन में कि संविधान का कौन सा भाग, जैसे कि नागरिकता से कौन सा भाग संविधान का रिलेट करता है, और मौलिक जो कर्तव्य हैं वो किसमें है, मूल अधिकार कौन से भाग में है। ठीक है, अब यहाँ पे पूछ रहा है भाग नौ क या नौ ए, नाइन ए की मैं बात करूँ तो इसमें किसके, किसको मेंशन किया गया है, तो इसमें नगर पंचायत है। ठीक है, नाइन ए में नगर पंचायत है, नगर पंचायतों का वर्णन है। अब बात करें नगर पंचायत तो ये आ जाता है शहरी क्षेत्र में। ठीक है, और भाग नौ में अगर केवल संविधान के भाग नौ की बात की जाए तो भाग नौ में है आपका पंचायती राज, यानी कि ग्रामीण पंचायत, ग्रामीण क्षेत्र। नौ ए में शहरी क्षेत्र, तो इसके हिसाब से आंसर बन जाएगा केवल दो। ठीक है, तो नौ ए की बात हो रही तो केवल दो शहरी क्षेत्र की बात होगी यहाँ पे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इनमें से कौन सा एक जैव डीजल पौधा होता है? ठीक है, तो ऑप्शन ही हट गया यहाँ से, तो ऑप्शन ए मैं आपको देता हूँ जेट्रोफा। ठीक है, तो जैव डीजल, बायोडीजल जो हमारा प्लांट होता है ना वो जेट्रोफा ही होता है। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, जेट्रोफा एक बायोडीजल प्लांट होता है। ठीक है, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार बनता है जेट्रोफा।
चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। मंदसौर प्रशस्ति किस शासक की उपलब्धियों का विवरण प्रस्तुत करता है? तो देखिए प्रयाग प्रशस्ति आपका क्वेश्चन बनता है, मंदसौर प्रशस्ति पूछ लिया जाता है। ऐसे बहुत से आपका देखिए जो हमारा खारवेल राजा है, हाथी गुम्फा अभिलेख, ठीक है, ये जितने भी महत्वपूर्ण पूर्व एग्जामों में बने हैं अच्छे से आपको याद होने चाहिए। मंदसौर जो प्रशस्ति है इसमें हमको मिलती है कुमार गुप्त प्रथम की उपलब्धियों का वर्णन, ठीक है। ऑप्शन, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, कुमार गुप्त प्रथम, ठीक है। देखिए एक चीज का ध्यान रखेंगे, नालंदा जो विश्वविद्यालय था इसका जो निर्माण कराया था, नालंदा विश्वविद्यालय कई बार ही बनता है, ये भी कौन था? कुमार गुप्त, ठीक है। कुमार गुप्त के द्वारा ही इस विश्वविद्यालय का निर्माण करवाया गया था। गुप्त काल में शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र था। वहीं क्वेश्चन बनता है कि मौर्य काल में शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? तो तक्षशिला था, तक्षशिला, ये भी याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला देखिए 1974 में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना निम्न में से किस स्थान पर हुई थी? तो बात की जा रही है यहाँ पे देखिए कृषि विज्ञान केंद्र, ठीक है। तो कृषि विज्ञान केंद्र भाई इसकी सबसे पहले स्थापना की गई थी पुदुचेरी में 1974 में, ठीक है। तो राइट आंसर रहेगा इसका पुदुचेरी या पांडिचेरी, तो ऑप्शन डी, उसमें पांडिचेरी नाम था ना, अब तो पुदुचेरी बोलते हैं, तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही उत्तर है। पहला जो बना था कृषि विज्ञान केंद्र यहाँ पे स्थापित हुआ था। अगला क्वेश्चन है देखिए, निम्न में से कौन सी नदी घाटी बेसिन में क्षेत्रफल में सबसे बड़ी है? तो बताना है आपने इनमें से कौन सी नदी घाटी है जो कि, जो जैसे हमारे यहाँ पे टोन्स है ना, टोन्स बेसिन सबसे ज्यादा है, ठीक है। वैसे ही अगर आपको बताना है भारत के संदर्भ में दिए गए विकल्पों के संदर्भ में कि कौन सी नदी है जिसका घाटी बेसिन सबसे ज्यादा है क्षेत्रफल में, तो ये नदी हो जाती है भाई महानदी, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है महानदी, ठीक है। महानदी पे देखो दोस्तों एक बहुत फेमस क्वेश्चन हमेशा बनता है, हीराकुंड बांध किस नदी पर है, ठीक है। तो हीराकुंड जो बांध है ये महानदी में है, ओडिशा पे बनता है ना क्वेश्चन, हमेशा बनता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। दिल्ली के पुराने किले के भीतर बनी मस्जिद किला ए कोहना का निर्माण किसने करवाया था, बताइए। तो दिल्ली के पुराने किले में बनी है ये मस्जिद, इसका नाम है किला ए कोहना। इसका निर्माण करने वाला जो शासक था वो था शेरशाह सूरी, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा शेरशाह सूरी। ऐसे क्वेश्चन कई बार बनता है कि दिल्ली की जो जामा मस्जिद है इसका निर्माण किसने कराया था, सबसे ज्यादा फेमस है ना दिल्ली की जामा मस्जिद। जामा मस्जिद को बनाया था शाहजहां ने, ठीक है, शाहजहां, ध्यान रखेंगे। शाहजहां नहीं भाई आपका विश्व प्रसिद्ध ताजमहल भी बनाया था। अगला क्वेश्चन देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत सरकार ने protection of plant varieties and farmers right अधिनियम निम्न में से किस वर्ष पारित किया था? तो protection of plant varieties and farmers right act ये जो पारित हुआ था, राइट आंसर इसका 2001, ऑप्शन ए जिनने उत्तर दिया बिल्कुल सही है, 2001 में पारित हुआ था ये, ठीक है, 2001, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा इसका।
चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? तो बात हो रही है एनडीसी की, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, ठीक है, एनडीसी। तो एनडीसी को गठित किया गया था आपका उन्नीस सौ बावन में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। ऐसे ही योजना आयोग भी पूछ लेता है कई बार, योजना आयोग कब बना था? तो योजना आयोग बना था उन्नीस सौ इक्यावन में। और योजना आयोग कब खत्म हुआ? तो योजना आयोग खत्म हो जाता है दो हज़ार पंद्रह में, क्योंकि इसको रिप्लेस किया किसने? नीति आयोग ने, ठीक है, national institution for transforming India, राष्ट्रीय भारत परावर्तन संस्थान। तो जनवरी दो हज़ार पंद्रह में ये अस्तित्व में आया, तो योजना आयोग स्वतः ही समाप्त हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद के अंतर्गत संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है। तो कौन सा अनुच्छेद है भाई जिसके अंतर्गत ये बोला गया कि संसद के दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन हो सकता है? तो बताइए कौन सा यहाँ पे अनुच्छेद है जो मेंशन करते हैं, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आर्टिकल 108, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अनुच्छेद 108 के तहत संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान किया गया है, ध्यान रखेंगे, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है अनुच्छेद 108। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। 1926 में गठित नौजवान सभा का प्रारंभिक सदस्य कौन नहीं था? इनमें से बताइए जो नौजवान सभा थी इसका प्रारंभिक सदस्य कौन नहीं था? तो 1926 में बनती है नौजवान सभा, और खासकर इसमें जो प्रयास था ज्यादा वो भगत सिंह जी का था, ठीक है, सरदार भगत सिंह जी। तो नौजवान सभा का प्रारंभिक सदस्य इनमें से कौन नहीं होगा? तो राइट आंसर है इसका अंबिका चक्रवर्ती, ठीक है, तो ऑप्शन ही सही हो जाएगा इसका, अंबिका चक्रवर्ती इसके सदस्य नहीं थे, यशपाल जी थे, भगत सिंह थे, छबील दास भी थे। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। सुगमता सूचकांक के संदर्भ में निम्न कथनों में से कौन सा सही है या सही है? पहला कथन बोलता है यह सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के प्रदर्शन को आंकलित करने का एक तरीका है, बिल्कुल सही है स्टेटमेंट। यह भारत में एमएसएमई हेतु व्यापार सुगमता को आंकलित करता है, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। एमएसएमई से कोई इसका मतलब नहीं है, ठीक है। माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए दोस्तों ये आपका सुगमता सूचकांक इससे रिलेट नहीं करता, सुगमता सूचकांक ओनली फॉर बैंकिंग सेक्टर, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका केवल एक, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ओनली वन हो जाएगा इसका उत्तर, ठीक है, केवल फर्स्ट वाला जो स्टेटमेंट है वो सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? तो बताइए इनमें से कौन सा विटामिन है भाई जो जल में घुलनशील होता है? देखिए जल में घुलनशील विटामिन और वसा में घुलनशील विटामिन, यहाँ से क्वेश्चन कई बार बनते हैं। तो देखिए जो वसा में घुलनशील या फैट में जो घुलनशील होते हैं ना, फैट में घुलते हैं, इसके लिए एक ट्रिक है भाई, फैट में घुलने वाले विटामिन, विटामिन है, इसके लिए एक ट्रिक है।
ठीक है, इससे क्लियर हो जाएगा आपका। कीड़ा, ठीक है, जो कीड़ा है, कीड़ा जो है वसा में घुलता है, ठीक है, और जो हमारे विटामिन बी और सी है ये जल में घुलनशील होते हैं। बस हो गया क्लियर। कीड़ा मतलब vitamin K, vitamin E, vitamin D और विटामिन ए केवल फैट में घुलनशील होते हैं, जबकि विटामिन बी और सी ये वाटर सॉल्युबल होते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का सेवनटीन का ऑप्शन बी हो जाएगा, इसमें विटामिन बी है, ठीक है, ऑप्शन बी सही है। अब देखिए कभी कभी इनके केमिकल नेम भी पूछ लेता है, विटामिन ए का केमिकल नेम क्या है, तो रेटिनॉल इसको कहा जाता है, ठीक है। इसकी कमी से कौन सी बीमारी होती है, रतौंधी। विटामिन बी, विटामिन बी की तो बी वन से लेकर थाइमिन से लेकर बहुत से नाम है, और खासकर बी ट्वेल्व, बी ट्वेल्व काफ़ी बार पूछता है, साइनो कोबाल एमीन, ठीक है, साइनो कोबालामिन भी बोलते हैं इसको, या कोबाल एमीन बोल सकते हैं, ठीक है, ये इसका केमिकल नेम होता है बी ट्वेल्व का। ऐसे विटामिन डी कैल्सीफेरॉल, ठीक है, और विटामिन डी की कमी से हो जाता है रिकेट्स, कई बार ये भी क्वेश्चन बनता है, रिकेट्स, हड्डी कमजोर हो जाते हैं। विटामिन ई की कमी से प्रजनन क्षमता में कमी आती है, ठीक है, तो नपुंसकता वाली बीमारी हो सकती है विटामिन ई की कमी से शरीर में। तो ये विटामिन और इनके केमिकल नेम प्लस इनसे होने वाली, इनकी कमी से जो होने वाली बीमारियां हैं, ये आपको क्लियर होना चाहिए, एग्जाम में क्वेश्चन बनता है इसके। अगला क्वेश्चन है, डॉब्सन इकाई से निम्न में से क्या मापा जाता है? तो देखिए डॉब्सन इकाई जो है ये किसके मापन में काम आती है? तो डॉब्सन इकाई ये मापती है भाई आपकी ओजोन की सांद्रता, या सीधे सीधे मैं बोल दूं कि ओजोन परत की मोटाई, ठीक है, ओजोन परत की मोटाई। क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि ओजोन परत की मोटाई मापने के लिए किस इकाई का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो इसकी मोटाई यानी कि ओजोन परत में कितनी सांद्रता है, कम तो नहीं हो गई, ज्यादा तो नहीं हो गई, ये चेक करती है डॉब्सन इकाई, ठीक है, ध्यान रखेंगे। ओजोन का फॉर्मूला होता है ओ थ्री। चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजा राम मोहन राय ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक गिफ्ट टू मोनोथीस्ट इनमें से किस भाषा में लिखी थी? देखिए राजा राम मोहन राय जी को भारत में क्या बोलते हैं, पुनर्जागरण का पिता बोलते हैं, ठीक है। क्वेश्चन बनता है पुनर्जागरण का पिता भारत में किसे कहा जाता है? तो भारतीय पुनर्जागरण का पिता राजा राम मोहन राय जी को कहा जाता है। इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी, इसके अलावा इन्होंने बहुत सी किताबें लिखी, पत्र भी निकाले दोस्तों, ठीक है। बहुत ज़्यादा इन्होंने इनके प्रयासों से देखा जाए तो उसमें देखिए एटीन ट्वेंटी नाइन में जब ब्रह्म समाज बनता है, आपने एक चीज़ और नोट किया होगा कि उसी समय भारत में सती प्रथा और ठगी प्रथा का भी अंत होता है, ठीक है, बेंटिक के टाइम पीरियड पे। तो ये सभी देखिए सोशल वर्कर थे हमारे राजा राम मोहन राय जी, बहुत ज़्यादा सोशल वर्क किए थे इन्होंने। और इनकी पुस्तक जो थी गिफ्ट टू मोनोथिस्ट, ये इन्होंने फारसी में लिखी थी, ठीक है, पर्शियन लैंग्वेज में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, फारसी।
चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक पादप हार्मोन है? देखिए ह्यूमन की तरह जो हमारे पादप है प्लांट हार्मोन भी होते हैं। देखिए दिए गए विकल्पों में अगर ध्यान से देखें तो इंसुलिन, थायरोक्सिन, एस्ट्रोजन ये सभी ह्यूमन हार्मोन है, ठीक है, यानी कि मानवों के हार्मोन है। जबकि साइटोकाइनिन जो है ये एक पादप हार्मोन है, ऑप्शन बी हो जाएगा साइटोकाइनिन, ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही उत्तर है। तो देखिए इंसुलिन हार्मोन के इंजेक्शन तब दिए जाते हैं जब डायबिटीज हो जाती है किसी को, ठीक है, शरीर में इंसुलिन की कमी से डायबिटीज हो जाता है। थायरोक्सिन जो है तो देखिए दोस्तों कई बार पूछा गया एग्जाम में, एस्ट्रोजन जिसको उड़ता हुआ एड्रेनलिन है, जैसे हमारा मानव शरीर में बहुत ज़्यादा जैसे होता है ना उत्तेजना होती है तो एड्रेनलिन उस समय होता है, स्रावित होता है। तो थोड़ा ये हार्मोन वाले जो टॉपिक है ना, देखिए जनरल साइंस के जो क्वेश्चन बनते हैं बेसिक क्वेश्चन बनते हैं, यानी कि दैनिक जीवन में जो हमारे विज्ञान की भूमिका है, ठीक है, दैनिक जीवन में जो विज्ञान है, साइंस है, इतने से ही क्वेश्चन बनते हैं, ज़्यादा डिटेल में जाने की आवश्यकता नहीं है इन पेपर में। स्पेशल जो सब्जेक्टिव पेपर होता है जिनमें पूरा विज्ञान पूछा जाना, जैसे कि अभी कृषि अधिकारी का पेपर है आपका, लैब असिस्टेंट का पेपर होगा, उसमें आपको थोड़ा डेप्थ में जाना होता है एज सब्जेक्ट डिमांड, ठीक है, जैसे फिजिक्स वाले ज़्यादा गहराई में जाएंगे, केमिस्ट्री, बायो वाले, बॉटनी, जूलॉजी। बट जो हमारे अन्य एग्जाम होते हैं सामान्य अध्ययन वाले, सामान्य अध्ययन में जो जनरल साइंस का पोर्शन होता है, बहुत से अभ्यर्थी बहुत डिटेल में पढ़ने लगते हैं, ज़्यादा डिटेल में मत पढ़िए आप इसको। इसमें केवल एग्जामिनर ये नोटिस करता है कि आपको जनरल साइंस की बेसिक नॉलेज है या नहीं है बस, ठीक है, या दैनिक जीवन में जो हमारे विज्ञान यूज होता है उतना तो आपको पता होना चाहिए, जैसे विटामिन से क्वेश्चन बन रहा है, हार्मोन से क्वेश्चन बन रहा है, ठीक है, साइंस के कुछ और टेक्निकल क्वेश्चन बन रहे हैं और इंस्ट्रूमेंट से क्वेश्चन बन रहे हैं, तो ये बस इतना ही बनते हैं। आप देख लो किसी भी पुराने पेपर को, तो ज़्यादा डिटेल में आप अपना समय बचाएं, इसलिए मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये था GS test part 129, और ऐसे ही टेस्ट सीरीज आपको कंटिन्यू मिलते रहेंगी दोस्तों, ठीक है। बाकी देखिए Reasoning की जो क्लास आ रही है उसको भी आप देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है वो आने वाले एग्जाम्स के लिए। और जो आपकी EO TI की पेड टेस्ट सीरीज चल रही है एप्लीकेशन स्टोर पे, इसको अगर नहीं इनरोल किया अभी तक जिन लोगों ने, कर लो भाई, बहुत ही मज़ा आएगा और बहुत ज़्यादा मेहनत से ये बन रही है और पूरा कवर कर रही है आपका। एक हिसाब से मैं बोल दूँ कि अगर सही सही रहा तो सब कुछ इसी के अंदर से कवर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि पूरे फुल लेंथ टेस्ट सीरीज है। आप देखो, बाकी डिपेंड करता है एग्जाम डेट पे। और बाकी दूसरा मैं आपको बताना चाहता हूँ, काफ़ी लोग बोले कि जो हमारी नई वैकेंसी आई है अभी ग्रेजुएट लेवल की वैकेंसी जो कि यूके ट्रिपल एस सी वाली है, जिसमें वीपीडीओ की पोस्ट भी है, ठीक है, तो इसके लिए भी टेस्ट सीरीज वगैरह, तो इसके लिए देखिए अभी फॉर्म भरने की लास्ट डेट होने दीजिए, उसके बाद इसकी टेस्ट सीरीज शुरू करेंगे, ठीक है। अभी इसमें टाइम है, अभी मेनली फोकस होना चाहिए आपका EO TI exam में और जिनका आर ओ ARO का एग्जाम है, क्योंकि ये काफ़ी अच्छी पोस्ट है, ये ध्यान रखना है आपने, इन पे फोकस होना चाहिए। इसका एग्जाम अभी होना नहीं है, हालांकि प्रस्तावित जो दिया है, अनुमानित समय दिया आयोग ने, बट उसमें पॉसिबल नहीं है। अभी तो फॉर्म ही भरे जाएंगे, फिर करेक्शन लिंक आता है, फिर उसके बाद फॉर्म जमा होने के बाद पूरा डिटेल चेक होती है, फिर उसके बाद आपके एडमिट कार्ड इश्यू होंगे, एडमिट कार्ड तब इश्यू होंगे जब एग्जाम सेंटर अलॉट होंगे, ठीक है। तो बहुत सी चीज़ें होती हैं, तो इतने आसानी से एग्जाम नहीं होता, आयोग कुछ भी दे देता है, जब तक उसका निर्धारित परीक्षा कार्यक्रम नहीं आएगा तब तक हम नहीं मान सकते कि पेपर कब तक होगा, ठीक है। बट आप लोग तैयारी करते रहें अपने सिलेबस को कवर करने की और टेस्ट सीरीजों को पुराने पेपरों को लगाने का जो आपका रूटीन है वो कंटिन्यू रखिए दोस्तों। बाकी यहीं पे मैं सेशन को समाप्त करता हूँ दोस्तों। किसी भी क्वेश्चन में डाउट क्वेरी होती है आपको इस सेशन में तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करना आप, ताकि नेक्स्ट जो पार्ट आएगा उसमें मैं करेक्ट कर लूँ। बाकी अपने जीवन में यार कम से कम एक पेड़ जरूर लगाएं दोस्तों और लोगों को भी इसके लिए अवेयर करें। अपने घर के आसपास और जहाँ भी घूमने जाते हैं स्वच्छता का विशेष ध्यान रखें। मैं आपको जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट सेशन में। टिल then जय हिंद, जय देवभूमि, शुभ रात्रि, गॉड ब्लेस you all.